हेलो दोस्तों, नमस्कार। प्लस पॉइंट के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों, आज मैं बहुत ही यूनिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो बनाने वाला हूँ, जो कि है एलईडी कितने एम्पियर्स का है वो हमें कैसे पता चलेगा। आज के इस वीडियो में मैं एकदम डिटेल में बताने वाला हूँ और उसके अलग-अलग तरीके भी बताने वाला हूँ। याद रखें कि वीडियो अगर पसंद आता ना तो अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर Share कीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, यहाँ पे कैसे पता चलेगा कि कौन सी एलईडी को कितना मिली एम्पियर्स यानी कि कितना करंट की ज़रूरत है, तो उसके लिए तीन अलग-अलग तरीके हैं। पहला तरीका है मल्टीमीटर से मेजर करना। मल्टीमीटर से कैसे मेजर करते हैं, तो मल्टीमीटर के अंदर एक करंट मोड करके एक ऑप्शन रहता है, उसके जरिए हम लोग चेक कर सकते हैं। कैसे, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, मैं प्रैक्टिकल बता रहा हूँ। मान लो एक मैंने सादा मल्टीमीटर लिया है। मल्टीमीटर में आपको ये सिलेक्शन मोड रहता है, इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं डीसी यानी कि करंट यहाँ पे चेक किया था, तो मैं मेरा जो टर्मिनल है वहाँ पे घुमा देता हूँ 200 मिली एम्प्स के ऊपर। मेरा प्रोब सेम पोजीशन में लगा हुआ है। अभी मैं एक सर्किट बनाता हूँ जिसमें एक 9 वोल्ट की बैटरी लेता हूँ, 300 ओम्स का एक टेक्निकली, अ, कोई भी एक रजिस्टर लेने ले लिया है और एक एलईडी ले लिया है। कनेक्शन मैं इस तरीके से करता हूँ कि मेरा एक वायर जो कि रजिस्टर से होते हुए एलईडी की तरफ जाएगा और दूसरा वायर एलईडी से होते हुए बैटरी की तरफ दोबारा आएगा। करेक्ट, ये नॉर्मल मैंने कनेक्शन किया है। इस सिचुएशन में आपकी एलईडी काम ज़रूर करेगी, लेकिन अभी तो हमें चेक करना है मल्टीमीटर के जरिए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ये जो वायर है रजिस्टर से जो एलईडी की तरफ जाते हुए जो वायर है उसको निकाल देता हूँ। इसकी जगह पे मैं मल्टीमीटर के प्रॉक्स को लगाता हूँ और मल्टीमीटर को जैसे ही ऑन करूँगा तो यहाँ पे जो वैल्यूज यानी कि जो करंट फ्लो हो रहा है वो इधर से होते हुए मल्टीमीटर से होते हुए फिर यहाँ पे फ्लो होगा और यहाँ से सर्किट कंप्लीट होने वाला है। यानी हमें मल्टीमीटर दिखाएगा एग्जैक्ट कितना करंट इसमें से फ्लो हो रहा है एलईडी के पास। तो यहाँ पे एलईडी का जो करंट है वो आप इस तरीके से माप सकते हो। दूसरा तरीका है एलईडी की जो साइज या बेसिकली ट्रिपिकली हम लोग उसका जो प्रकार बोले एलईडी का, उससे भी हम लोग करंट रेटिंग पता कर सकते हैं। कैसे, चलिए उसको भी एकदम डिटेल में जान लेते हैं। उसके पहले जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में बहुत सारे कोर्सेज चालू कर दिए, जिसमें Electronics है, इलेक्ट्रिकल है, होम अप्लायंसेस रिपेयरिंग है, सोलार पावर है, इवन इंडस्ट्रियल automation के है। आगे चल के हम लोग, अ, गाड़ी का जो ई ई सी एम रिपेयरिंग चालू करने वाला है, इथिकल हैकिंग है, कंप्यूटर नेटवर्किंग, ऐसे बहुत सारे कोर्सेस है। ये सब अगर आपको कोर्सेज करना है तो खाली एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। एप्लीकेशन का नाम है PlusPointTraining, ये आपको गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए यहाँ पे नीचे आपको दो अलग-अलग WhatsApp नंबर दिखाए गए, दोनों में से किसी भी एक WhatsApp पे मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए, मैं सारी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। तो चलिए भी जान लेते हैं एलईडी के साइज़ के हिसाब से हम लोग करंट रेटिंग या प्रकार के हिसाब से हम लोग करंट रेटिंग कैसे पहचानें। तो उसके लिए अभी मान लो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं दो अलग-अलग साइज़ के एलईडीज़ हैं। जनरली 5 एम एम और 3 एम एम का एक एलईडी यहाँ पे आपको दिख रहा है। आमतौर पे ऐसा होता है कि थ्री एम या, थ्री एम एम या फाइव एम एम जो एलईडी रहता है वो 20 मिली पे चलने वाला एलईडी रहता है। 20 से लेकर 25 के बीच में आमतौर पर रहता है। इसके बाद अगर आप देखोगे सरफेस माउंटेड डिवाइस, यानी कि अगर मैं आपको बोलूँ कि जो एकदम छोटे छोटे एलईडी स्ट्रिप्स आती है ना, उसके अंदर भी कुछ एलईडीज आती है। उसमें खास करके जो इस्तेमाल होने वाली 3528 या five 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 zero five zero, ये एलईडी सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। जनरली ये दिखने में कुछ इस तरीके से रहती है। ये 3528 वाली S M D chip I C का मतलब एलईडी है। इसका जो टिपिकल करंट रेटिंग है 20 मिली एम्पियर्स ही है, लेकिन 5050 इससे काफ़ी बड़ा रहता है और मल्टी कलर भी हो सकता है। तो इसका जो करंट रेटिंग रहता है वो कलर के अनुसार 60 मिली एम्स तक हो सकता है। इसी तरीके से इसमें बहुत सारे अलग अलग प्रकार भी आते हैं, साइजेस भी आते हैं। मतलब एस एम डी के अंदर two three sorry two eight three five, three zero one four, three zero two zero, three five two eight, five zero five zero, five six two, सबका करंट रेटिंग मैंने आपको यहाँ पे बताया। और ऑपरेटिंग वोल्टेज जो रहता है वो भी मैंने यहाँ पे बताया गया है। जनरली ऑपरेटिंग वोल्टेज सबका सेम है, करंट रेटिंग सबके अलग अलग है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाया है। जैसे मैंने 5050 का बताया 60 मिली एम्प्स, इसके अलावा 5630 भी आता है जो 150 मिली एम्प्स, जिसको हम लोग हाई पावर एलईडी बोलते हैं। तो ऐसे कई सारे अलग अलग रहती है। इसके अलावा हाई पावर एलईडी की बात कर रहे हैं तो हाई पावर एलईडीज आमतौर पे कहाँ पे दिखाई देती है? कुछ इस टाइप की रहती है जो कि हेलोजन लाइट्स में यूज़ होती है, फिर डीजे के अंदर जो लाइट्स आती है ना, फिर जो रेजर वाली लाइट्स रहती है, उसके अंदर जो एलईडीज का प्रयोग होता है उसको हाई पावर एलईडी लाइट्स बोलती है। इसमें उसका रेटिंग बहुत ज़्यादा रहता है और प्रकार भी अलग रहता है। तो उसके भी अलग अलग प्रकार है, जिसको इन जेन एन बोलते हैं। इन जेन एम एलईडी जो रहती है ये कॉमनली ग्रीन और ब्लू कलर की लाइट्स जहाँ पे यूज़ होती है तो वो यहाँ पे इस टाइप की एलईडीज का यूज़ होता है। इसके अलावा एल्यूमिनियम, जेलिनियम, इंडियम फॉस्फेट ये वाली एलईडी भी आपको मिलती है, जिसमें रेड कलर के आमतौर पर एलईडीज रहती है और दिखने में कुछ इस टाइप की रहती है। इसके अलावा सिलिकॉन कार्बाइड की भी रहती है एलईडीज, जो कि दिखने में कुछ इस टाइप की रहती है। ये सारी की सारी हाई पावर एलईडी है। जेनिनियम नाइट्राइड के भी एलईडी रहती है, जनरली इस टाइप में रहती है। ये सारी हाई पावर एलईडीज रहती है। जनरली ये वन वैट से लेकर थ्री वैट के आसपास रहती है। आमतौर पर इसका जो करंट रेटिंग रहता है वो 350 मिली एम से लेकर 700 से लेकर 1000 मिली एम तक हो सकता है। इसी वजह से इसको हाई पावर एलईडी बोला जाता है। काफ़ी ज़्यादा करंट खाता है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा रोशनी भी देता है। डिपेंड उसके और भी बहुत सारे प्रकार है, मैंने यहाँ पे तो कुछ ही प्रकार आपको दिखाने की कोशिश की। तीसरा प्रकार है ओम्स लॉ के हिसाब से भी हम लोग कैलकुलेशन कर सकते हैं। ओम्स लॉ आपको मालूम ही रह, रहेगा, नहीं मालूम है तो मैं बता देता हूँ। ओम्स लॉ काफ़ी आसान है, काफ़ी उसमें वोल्टेज, रजिस्टर और करंट ये तीनों चीज़ का कैलकुलेशन हम लोग ओम्स लॉ के जरिए करते हैं और उसी के आधार पर एलईडी का करंट भी चेक कर सकते हैं। उसके लिए फॉर्मूला काफ़ी आसान है। आई यानी कि current equals to voltage supplied minus voltage, LED का जितना वोल्टेज है डिवाइड बाय रेजिस्टेंस। ठीक है, कैसे कैलकुलेट करें मैं एग्जांपल देता हूँ। मान लो कि हम लोग सप्लाई कर रहे हैं नाइन वोल्ट, हमारी एलईडी को चाहिए 2.2 वोल्ट और मैंने 330 ओम का एक रजिस्टर लगाया मान लो, तो उसके हिसाब से करंट कैलकुलेशन अगर करते हैं तो 0.02061 एम्पियर्स होता है, यानी लगभग आपके पास अगर मैं बात करूँ तो 20.61 मिली एम्प्स हम लोग जिसको बोल सकते हैं।
तो इस तरह से करंट का जो कैलकुलेशन है वो अगर आपको करना है तो ये फॉर्मूला के आधार पे कर सकते हैं। लेकिन आप बोले कि सर मेरे पास रजिस्टर ही नहीं है, तो रजिस्टर का मैं कैलकुलेशन कैसे करूँगा? तो अगर रजिस्टर का कैलकुलेशन नहीं है अगर आपके पास तो भी आप कर सकते हैं। R is equal to voltage supply minus voltage LED का डिवाइड बाय करंट, अगर करंट है तो। मैंने जैसे बताया करंट काफ़ी हद तक नॉर्मल रहता है, तो इससे भी आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे समझो 9 वोल्ट मैंने सप्लाई चेक डाला हुआ है और 2.2 वोल्ट आपको पावर चाहिए, डिवाइड बाय 0.020 एम्पियर्स, तो रेजिस्टेंस आपको मिल जाएगा 340 ओम्स। 340 ओम्स का कोई रजिस्टर एक्चुअल में नहीं रहता, तो उसकी जगह पे 330 या 360 ओम्स का भी रजिस्टर आप यूज़ कर सकते हैं, स्टैंडर्ड है ये, ठीक है। लेकिन अभी आप बोलेंगे सर मेरे पास रेजिस्टेंस भी नहीं है और करंट भी नहीं है, दोनों चीज़ नहीं है, तो मैं कैसे ढूंढूंगा? उसके लिए भी ऑप्शन है। उसके लिए ऑप्शन क्या है, एलईडी जो आपने परचेज की ना उसका डेटा शीट देखिए, गूगल पे जाइए, एलईडी का मॉडल नंबर डालिए, आगे लिखिए डेटा शीट, तो डेटा शीट मिल जाएगा, वहाँ पे आपको करंट रेटिंग मिल जाएगा, उससे आप रेजिस्टेंस निकाल सकते हो। समझ में आई बात? तो ये जो तीन अलग अलग तरीके हैं, इसके ज़रिए आप रजिस्ट हमारा जो एलईडी है वो कितने करंट का है, कितने मिली एम्पियर्स खाने वाला है, उसका आप कैलकुलेशन निकाल सकते हो काफ़ी आसानी से। वो भी आई होप कि दोस्तों ये वीडियो छोटा रहेगा और आपको पसंद भी आया रहेगा। अगर पसंद आता है, अगर आप हमारे online courses करना चाहते हो तो काफ़ी आसानी से कर सकते हो। हमारे दोनों WhatsApp नंबर है, इस पर कोई भी एक WhatsApp नंबर पे मुझे हाई का मैसेज डालिए तो मैं सारी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूंगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर Share कीजिए। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe के बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए, ताकि हमारे जो भी नए वीडियोज़ आएगा उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.